नमस्कार दोस्तो स्वागत है आप सभी का कॉसिजी टेक्निकल में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गुणों का बरीकर्ण क्लासिविगेशन ओप मॉमेंट क्योंकि नेश्ट जो पिछली वीडियो में हमने बात करी थी घुणों का क्या होता है और इसके कुछ मेहत्पूर्ण प्रश्ण के बारे में यदि आपने वह वीडियो नहीं देखिए तो देख जाके देखिए डिस्क्रिशन में लिंक है वह प्रवाब के आदर पर किया गया है यह निमने प्रकार से हैं तो कितने प्रकार के होते हैं तीन प्रकार के कौन-कौन से होते हैं की पहला है क्या गौन तर्शन मोमेंट नेश्ट है नमन भll नमन मैंजों मौन भीमेन इससे भी नेश्ट है एiton या मरुण कौोर्षॐर efficient impact कंट dette ont के इस तीन प्रकार के घोन है इनकी आप विसे तरीके से जानते हैंसको जाके नहीं तो पहला है गुमाओं गुण, टर्निंग मुमेंट, तो यह गुण किसी बिन्दू, किसी बस्तू को उसकी आलम मन के प्रती गुमाता है, इस प्रगवाफ, इस दसा में बस्तू अपनी आलम या टेक्स पर गुनन के लिए सुतंत्र होती है, दोस्तों यह पढ़ लेना लेकिन में बता देता हूँ कैसे होती है यह, तो जैसे आप इस चित्र में देख सकते हो, कि यह कोई बस्तू है, इस पर बल लगाया जा रहा है इधर से, ठीक है न, यह आपकी कोई बस्तू है, इस पर बल लगाया रहा है इधर से, तो जब यह इस टैप मुमेंट होगी, इस टैप चत्र के अनुसार यदी पर पैमाने में छेद करके उसके दीवार के कील लगा कर लटका दें। एक 36 बल P कील से D दूरी नीचे पैमाने लगाए कि तथा पैमाने प्रभाब दिशा में बल P और घून P इंटू D के प्रभाब में गूमेगा। इस स्थिती में आलम बल के गुमाः प्रभाब का नर्ण बिरोध होता है इस प्रकार के बल के प्रभाब से बस तुर्य गूमती है इसे गुमाव लट कहते हैं नेश्ट है हमारा नमन गुण बेंडिंग मुमेंट यह कैसा होता है इसमें अंतर देखिए यह गुण बस्तूग पर जुखाने का प्रियास करता है नमन गुण मिस्ट नमन मने जुखाना जुखना ठीक है तो जदी पैमाने को भूमी में उर्दभादन घार कर 36 बल पी चित् होने के कारण पैमाने गौमने के लिए सुतंत्र नहीं है सुतंत्र नहीं है क्योंकि गूम नहीं सकता है अच्छा यहां पर take a फिक्स कहलाती ゆ कहीं बनोस्ता ओवका ने गुण बेंडिंग मुमेंट कहलाएगा इस प्रकार के प्रभाप के बस्तु गूमने के बजाए जुक जाए या नमन गुण कहते हैं ठीक है मुड़े ना जुक जाए उसको नमन गुण कहते हैं जैसे अच्छा यह हो गई हमारी अमनेश्ट है हमारा एटन या मरून गुण त चैंजम आप देख सकते हुए रहा बद्री ऐत बात दिया है सुतां दिलिव बी पर एक बल्ड प रिकाल लगाए राका जाता है कि एक कि था जो अजिके मारणग होता है इसमें इस पर दिख एक बल्ड़ धल कहलाता मरोड़ के भणूस्त है तो इसमें इस प्रकार जिस बल कहते हैं दोस्तों एक वार आपको अपनी भासा आपकी अपनी भासा में समझा दूं कि तीन प्रकार के जो हमने बता हैं गुमाओं गुण गुमाओं गुण में क्या होता है कि बस तू जो है अपने इसाब से थोड़ा एक तरब हम बांद कर दें और एक तरब से फोर्स ल जुकेगी बस तू अच्छा नैशता हमारा एंटन एंटन मरोड एंटन या मरोड गुण इसमें ना तो जुकेगी बस तू ना तो जुकेगी और ना ही वो मरोड होगी ठीक है ना यह हो पहला जो हमारा था पहला हमारा था गुमाओ गुणना गुमेगी नम all evil मरोड हो जाएगी उसी जगह ठीक है ना तो ये थे हमारे गुणों का बर्गी करना कैसी लगी वीडियो वीडियो कमेंट बताना और दोस्तों यदि ऐसी ही वीडियो में लाता रहता हूं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और पॉजर टेक्निक की फुल प्रेप्रेशन करा ही की चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करने और बेल आइकन में प्रेस करने जिससे की नई वीडियो को नोटिवन तुर्ण आपको मिल जाए इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों में सेर करें धन्यवाद वीडियो को लाइक करें